नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में जो है हम कोरी समाज के कोरी समाज के इतिहास को देखेंगे, ठीक है, कोरी समाज का इतिहास। लेकिन कोरी समाज के इतिहास को देखने से पहले आपको एक तो मैं Disclamer देना चाहता हूँ कि जातिवाद न करें प्लीज़। ये जातिवाद वाला मेरा बिल्कुल पॉइंट नहीं होता, मेरा हिस्ट्री का पॉइंट होता है, इतिहास समझिए उसका, जातिवाद नहीं कीजिए, ठीक है। चलिए देखिए, यहाँ पे ब्रह्मा जी के पुत्र से ही पूरे भारतवर्ष बना है। किस तरीके से? पहले ये मारीच हुए, अत्रि हुए, अंगिरा, पुलस्त, ओके, उसके बाद देखिए पुलह, कृति, क्रतु, भृगु, वशिष्ठ, दक्ष, कर, कर्दन, नारद, सनक, सना, सनंदन, सनातन, सनक कुमार, स्वयंभुव मनु, शतरूपा, चित्रगुप्त जो हुए वो आपको कायस्थ समाज के, और फिर जो है रुचि, प्रचेता, अंगिरा, यह सब जो है कुछ प्रमुख पुत्र थे। ब्रह्मा जी के प्रमुख जो है पुत्रियां भी हैं, जैसे कि सावित्री, गायत्री, श्रद्धा, मेघा और सरस्वती, ये सब ब्रह्मा जी के जो है प्रमुख पुत्रियां हैं, समझ रहे हैं। प्रजापति दस हुए, ब्रह्मा जी के 59 पुत्रों में से 10 जो है प्रजापति बन गए थे, और उनका जो है जैसे मारीच, अत्रि, अंगिरा, पुलस्त, ओके, क्रतु, भृगु, वशिष्ठ, इन सब, ये सब जो है प्रजापति कहलाए, जिससे प्रजापति वंश आगे चला था। आज हम क्योंकि कोरी समाज को जो है इतिहास देख रहे हैं, तो कोरी समाज का इतिहास क्योंकि इंटरनेट पे मौजूद नहीं है, और हमारा मानना है कि जातिवाद तो बहुत बुरी चीज़ है, इसमें तो कोई दो मत ही नहीं है, लेकिन जब कास्ट के इतिहास समझिएगा, वंश का इतिहास, ओके, तो वंश के इतिहास से लोग जुड़ जाते हैं, अपने धरती से जुड़ते हैं। काफ़ी सारे भाई लोग जो है, जो पढ़े लिखे लोग हैं, पढ़े लिखे हैं, वो खोजते रहते हैं दिन रात, उसमें जो है वो लगे रहते हैं कि अपने वंश जानने में बहुत जो है इंटरेस्ट है उन लोगों को। तो आज हम उन भाइयों के मन की जो है इच्छा को ही समझते हुए इस कीवर्ड पे कोरी जाति के इतिहास शब्द के ऊपर जो है यह हम जो है वीडियो बनाए हैं। तो अब हम चलते हैं आगे से चीज़ यह देखने की आखिर कोरी समाज के इतिहास का पता कैसे लगाया जाए। अब दोस्तों, जैसा कि हमने पहले ही आपको बताया था कि कोरी समाज के इतिहास को समझना है तो कोरी समाज के मान्यताओं को समझना पड़ेगा, अर्थात कोरी समाज के भाइयों के मध्य में क्या मान्यताएं हैं। एक मान्यताएं बहुत प्रचलित है और उस मान्यताओं को कहा जाता है कि कोरी भाई जो है ये मानते हैं अपने आप को कबीर दास जी के संत कबीर हुए, कबीर हुए और कबीर बहुत महान संत हुए, उनको अपने जो है पूर्वज मानते हैं, वंशज, वंश उन्हीं के वंशज मानते हैं कोरी समाज अपने आप को। जब हम इतिहास में इसी बात को खगोलने के लिए आगे बढ़ें तो हमें इतिहास में एक चीज़ मिला जिनको द्रुहु का वंशज कहा जाता है। ये द्रुहु कौन है? द्रुहु के वंशज में राजा जो है गंधार हुए। द्रुहु के वंशज में ही राजा गंधार हुए। और गंधार कहाँ पे है आज आप लोगों को मालूम ही होगा, कुछ अफगानिस्तान वाला जो प्रांत उस साइड में है वही जो है वो शायद गंधार कहलाते थे।
ठीक है, कंधार जो है वो आज गंधार हुआ करता था प्राचीन काल। तो इनके ये आर्यवर्त के मध्य में जो है रहते थे। बाद में जो है वो द्रुहु को द्रुहु को इक्ष्वाकु वंश के राजा, इक्ष्वाकु वंश कुल के राजा राजा मंधात्री, जिसको राजा मंधात्री को शायद राजा यही मंधाता है, राजा मंधाता है जो यहाँ पे लिखा हुआ है राजा मंधात्री, ठीक है। तो राजा मंधात्री ने जो है ये मध्य एशिया की ओर खगदेर दिया था। पुराणों में द्रुहु राजा प्रचेतस के बाद द्रुहु का कोई वंश के बारे में उल्लेख नहीं मिलता है, क्योंकि वो दूसरे देश में चले गए थे। दूसरे देश में जो चले गए उनका तो जिक्र नहीं मिलता है, लेकिन उनमें से कुछ बेटे जो हैं वो भारत में ही रहते हैं और उनका जिक्र मिलता है। तो प्रचेतस के बारे में लिखा है कि उनके 100 बेटे अफगानिस्तान के उत्तर दिशा में जाकर मलेच्छ कहलाए। दरअसल वो मलेच्छ देश में जाके बस गए थे, जो मलेच्छ देश आज कहा जाता है कि अरब जो है, अरब वाला जो पार्ट है वो अरब उस समय में मलेच्छ देश कहलाता था, ठीक है। तो वो तो अलग बात हुआ, फिर से वहाँ से वापस भी हुए। यह भी बात का कुछ गवाही मिलता है इतिहास में कि फिर वहाँ से वापस भी हो गए थे, ठीक है। अब देखिए कि उनमें से सौ पुत्र गए थे। अब एक दूसरा चीज़ मिलता है कि कोविंद नाम का जिक्र मिलता है वेद पुराणों में, पुराणों में कोविंद के नाम। कोविंद को कहा जाता है, कोविंद अर्थात जो है बुनकर समाज से तात्पर्य निकाला जाता है। और जुला जो हुई तो जुला से ही जुल्हा वंश चला है आगे, और जुल्हा वंश में संत कबीर दास जी आए हैं। और को, कोरी समाज भी अपने आप को जुल्हा समाज मानते हैं, जुल्हा समाज के ही वंशज मानते हैं, ठीक है। हो सकता है आप कुछ अलग सोचते होंगे, आप स्वतंत्र हैं सोचने के लिए। ये इतिहास बहुत आदि अनादि पुराना है, तो इसका कोई जिक्र नहीं मिलता है। हम सिर्फ जिज्ञासा ही शांत कर रहे हैं। आप लोगों के मध्य में जो जिज्ञासा आता है तो वास्तविक जानकारी हम दे रहे हैं, ताकि इसमें कोई थोड़ा सा उलट फेर कर देगा तो उलट फेर करने से आप लोगों के जो है सोच की तरीका बदल जाएगा और जो है लड़ा देगा। तो इसलिए सही जानकारी मैं देने का प्रयास किया हूँ इस वीडियो। तो पुराणों के आधार पर यही कहा गया है, कोविंद कन्या, कोविंद कन्या और जो है मलेच्छ के पुत्र पुत्री हुई एक पुत्री हुई कोविंद कन्या से मलेच्छ के मलेच्छ और कोविंद कन्या से एक पुत्री हुई जिनका नाम जो है जुला पड़ा। और जुलाहा जुलाह से जुलाहा वंश का जो है प्रवर्तक हुई वो, और जुलाहा वंश आगे चला। और इस प्रकार से यह बात समझने में आता है। कबीर दास जी तो ऐसे महान संत ही नहीं बल्कि ईश्वर के ही अवतार माने जाते हैं, उसमें तो कोई दोमत की विषय नहीं है। तो हो सकता है कि वही जो है कोरी कहाए होंगे, ठीक है, जो भारत में रह गए होंगे वो कोरी कहलाए होंगे, जो चले गए होंगे वो आपको वहाँ पे जाकर जो है वो कोई मलेच्छ हो कहलाए होंगे या अलग नामों से जाने गए होंगे। तो यही कुछ अमूमन जो है पुरानिक इतिहास का यही कुछ मिलता है। अयाति के पुत्र जो है द्रुहु हुए, द्रुहु से बभ्रू, बभ्रू का से जो है सेतु, सेतु का जो है अरम्ध और अरम्ध का गंधार हुए, गंधार का धर्म, धर्म का घृत, घृत का दुर्गा दुर्मना और दुर्मना का जो है पुत्र प्रचेता हुए थे। ये प्रचेता इतने पीढ़ी आगे आकर जो है अयाति के पुत्र ही कहलाते हैं और अयाति के वंशज ही है प्रचेता, और प्रचेता के ही पुत्र जो हुए सौ पुत्र वो जो है मलेच्छ कहलाए, ठीक है। और उससे ही समाज जो है जुलाहा समाज के प्रवर्तक के रूप में भी माने जाते हैं और उसी कारण से जो है कि कोरी समाज को भी आप यहाँ से लिंक कर सकते हैं इतना तक। I hope so कि काफ़ी कुछ जानकारी आप लोगों को मिला होगा। यदि इस वीडियो पे नए हैं तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को। मिलते हैं आगे, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।